आलिया ने दीपिका को अपना मुकाबला मानने से इनकार कर दिया। भारतीय मकबूल तरीन शो कॉफी विद करण के सीजन आठ में अदाकारा alia bhatt ने बॉलीवुड की मस्तानी deepika padukone को अपना मुकाबला मानने से इनकार कर दिया। हाल ही में अदाकारा करीना कपूर और alia bhatt की जोड़ी करण जौहर के शो के मेहमान बनी, जहां करण ने इनसे निजी जिंदगी के साथ साथ इंडस्ट्री से मुतालिक गपशप भी की। शो के रैपिड फायर सेगमेंट के दौरान करण ने आलिया और करीना से कुछ खट्टे मीठे सवाल पूछे, जिनके जवाब दोनों दिलचस्प अंदाज में देती दिखाई दी। रैपिड फायर सेगमेंट में करीना की बारी में जब इनसे deepika padukone के बारे में पूछा गया कि क्या वो इन्हें इंडस्ट्री में अपना मुकाबला मानती हैं, तो उन्होंने जवाब देने के बजाय सवाल आलिया के सर डाल देते हुए कहा कि मुझसे ये सवाल क्यों पूछा जा रहा है, मेरे ख्याल में ये आलिया के लिए है। इसके बाद आलिया के रैपिड फायर राउंड में करण ने आलिया से पूछा कि वो दीपिका की कौन सी खूबी अपनाना चाहेंगी। इस सवाल पर आलिया का कहना था कि दीपिका की मौजूदगी, जब भी वो स्क्रीन पर आती हैं तो लोग इन्हें देखकर सब कुछ भूल जाते हैं। फिर करण ने करीना से पूछे जाने वाला सवाल दोबारा इनसे पूछा कि क्या वो दीपिका को अपना मुकाबला समझती हैं। आलिया ने जवाब देते हुए कहा कि बिल्कुल नहीं, इनका और मेरा कोई मुकाबला है ही नहीं, वो मुझसे सीनियर हैं। करण ने आलिया से दूसरा सवाल किया कि क्या वो इस वक्त खुद को मुल्क की सबसे बेहतरीन अदाकारा समझती हैं। इस पर करीना ने इनके लिए खुश होकर कहा, बोल दो हाँ हाँ, लेकिन आलिया ने नफी करते हुए कहा कि ऐसा नहीं, जाहिर सी बात है। वाज़ेह रहे कि इसी सीजन के पहले एपिसोड में deepika padukone अपने शौहर अदाकार रणवीर सिंह के हमरा शो में शरीक हुई थी और करण ने दीपिका से यही सवाल पूछा था कि क्या वो खुद को आज की बेहतरीन अदाकारा मानती हैं, जिस पर इन्होंने हामी भरी थी।